हेलो दोस्तों, Aao Kare Tayari में स्वागत है। दोस्तों आज से हम एक न्यू सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं जिसमें हम करंट अफेयर को देखेंगे। तो करंट अफेयर होगा, ये राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर होगा और ये वार्षिकांक है, मींस मई 2023, मई 2023 से लेके मई 2024, मई 2024 तक की समस्त घटनाओं को इसमें कवर किया गया है। ये सभी एग्जाम के लिए उपयोगी होगी, जैसे स्टेट पीसीएस, जैसे कोई भी स्टेट पीसीएस का एग्जाम हो गया, लाइक MPPSC, बीपीएससी, यूपीपीसीएस, ये सभी एग्जाम के लिए उपयोगी है। साथ ही साथ एसएससी और वनडे एग्जाम या एमपी स्पेशल एग्जाम के लिए इस मैगजीन को हम, अ, टॉपिक वाइज देखेंगे। अब हम स्टार्ट करते हैं। तो जो पहली यूनिट होगी, पहली यूनिट में हम देखेंगे प्रमुख पदाधिकारी। पहली यूनिट में हम देखेंगे प्रमुख पदाधिकारी, नियुक्तियां और समितियों के बारे में। तो हम देखते हैं प्रमुख पदाधिकारी। तो सबसे पहले हम संसद में देखते हैं। तो संसद, जैसा कि आपको पता है, संसद का उल्लेख कहाँ है? अनुच्छेद 79 में उल्लेख है। और ये हमारी संसद किससे मिलकर बनी होती है? तो राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति से मिलकर बनी होती है। जहां राष्ट्र राज्यसभा का उल्लेख अनुच्छेद 80 में है, वहीं लोकसभा का अनुच्छेद 81 में है और राष्ट्रपति का अनु-, उल्लेख अनुच्छेद 52 में है। अब हम स्टार्ट करते हैं राज्यसभा से। तो राज्यसभा जो संसद का भाग है और इसका उल्लेख कहाँ है? अनुच्छेद 80 में है। इसे उच्च सदन भी कहते हैं। अब राज्यसभा के सभापति वर्तमान में कौन, कौन है? जगदीप धनखड़ जी हैं। उपसभापति कौन है? तो हरिवंश नारायण सिंह है। महासचिव कौन है? प्रमोद चंद्र मोदी महासचिव हैं। और सत, नेता सत्ता पक्ष के कौन है? पीयूष गोयल। अभी तक, अभी आज डेट 4 जून तक तो पीयूष गोयल ही हैं। और अभी नई संसद बनने के बाद सत्ता पक्ष और प्रतिपक्ष दोनों बदलेंगे, क्योंकि अब तो ये क्या बन चुके हैं, ये सांसद बन चुके हैं। तो अभी तक जो आपके एग्जाम में आएगा तो इस मैगजीन में जो दिया है उसी के अकॉर्डिंग आएगा। नेक्स्ट है लोकसभा। लोकसभा के अध्यक्ष कौन है वर्तमान में? अध्यक्ष मतलब स्पीकर ओम बिरला जी हैं। ये स-, और वर्तमान में आपको ये भी पता होना चाहिए, जो वर्तमान में लोकसभा चल रही थी वो कौन सी है? 17वीं लोकसभा है। और 2024 में जो इलेक्शन हो रहा है वो कौन सी लोकसभा का हो रहा है? ये 18वीं लोकसभा का अभी इलेक्शन हो रहा है। नेक्स्ट, महासचिव कौन है? तो महासचिव उत्पल कुमार सिंह है। और नेता सत्ता पक्ष माननीय नरेंद्र मोदी जी हैं। और नेता विपक्ष कौन है? अधीर रंजन चौधरी जी हैं। अब हम राष्ट्रपति को देख लेते हैं। तो वर्तमान में हमारी राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर-, द्रौपदी मुर्मू जी हैं, जो कि 15वीं राष्ट्रपति हैं। और, और हमने देखा कि उपराष्ट्रपति कौन है? तो जगदीप धनखड़ जी हैं और ये 14वें उपराष्ट्रपति हैं। अब हम राष्ट्रपति से संबंधित कुछ और महत्वपूर्ण चीजों को देख लेते हैं। जो वर्तमान में राष्ट्रपति हैं हमारी श्रीमती द्रौपदी जी, ये भारत की 15वीं राष्ट्रपति हैं और दूसरी महिला राष्ट्रपति हैं और पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति हैं। तीन चीज तो ये हो गई कि 15वीं राष्ट्रपति हैं, दूसरी महिला राष्ट्रपति हैं और पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति हैं। और आजाद, आजादी मिलने के बाद जन्म लेने वाली पहली महिला राष्ट्रपति भी होंगी ये। और ये कहाँ से आती हैं? तो उड़ीसा से आती हैं और उड़ीसा से आने वाली भी पहली राष्ट्रपति होंगी। और साथ ही ये क्या रह चुकी है? झारखंड की पहली महिला राज्यपाल भी रह चुकी हैं। तो ये हो गया द्रौपदी मुर्मू जी से संबंधित महत्वपूर्ण फैक्ट। अब हम देखेंगे।
संवैधानिक प्रमुख देखते हैं कि वर्तमान में जो संवैधानिक प्रमुख कौन-कौन से हैं। तो हमारे मुख्य न्यायाधीश कौन है? मुख्य न्यायाधीश सर्वोच्च न्यायालय के कौन है? तो धनंजय यशवंत चंद्रचूड़, डी वाई चंद्रचूड़ हैं। और ये कौन से नंबर के हैं? तो फिफ्टींथ नंबर के हैं, पचासवें नंबर के हैं। और महान्यायवादी कौन है? महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल कौन सा है? तो पहली चीज तो अटॉर्नी जनरल का उल्लेख कहाँ है, तो ये पता होना चाहिए आपको, आर्टिकल उल्लेख है। और ये सिक्सटींथ पोजीशन के हैं, सोलहवें नंबर के महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल हैं। और हैं कौन? आर वेंकट रमणी जी हैं। नेक्स्ट है सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया, तो वर्तमान में solicitor general of India Tushar Mehta ji हैं। और सीएजी कौन है? सीएजी मतलब कंट्रोलर ऑडिटर जनरल, नियंत्रक महालेखा परीक्षक कौन है? तो गिरीश चंद्र मुर्मू जी हैं, गिरीश चंद्र मुर्मू जी हैं। और इक्कीस नंबर के, चौदहवें नंबर के हैं। और सीएजी का उल्लेख कहाँ है? तो अनुच्छेद 148 में सीएजी का उल्लेख होता है। और कस, इसके पहले क्या रह चुके? तो कश्मीर के पहले उपराज्यपाल रह चुके हैं। कौन? हम बात कर रहे हैं गिरीश चंद्र मुर्मू जी के बारे में। नेक्स्ट है महालेखा नियंत्रक, अकाउंटेंट जनरल कौन है? तो श्याम सुंदर दुबे हैं। और ये, ये कौन से नंबर के? ट्वेंटी एट्थ नंबर के ये महालेखा नियंत्रक हैं। अब हम देखेंगे जो हमारी सेना है उनके प्रमुख कौन है। तो सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? तो जो भारत के राष्ट्रपति होते हैं वही सर्वोच्च सेनापति होंगे। तो वर्तमान में द्रौपदी मुर-, द्रौपदी मुर्मू जी ही क्या होंगी? सर्वोच्च सेनापति होंगी। और एक नई पोस्ट जो क्रिएट हुई है सीडीएस की, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, जो कि तीनों सेनाओं का में प्रमुख होता है, वो कौन है? लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान जी हैं, सीडीएस हैं। थल सेना अध्यक्ष वर्तमान में मनोज पांडे जी हैं और ये इनकी ट्वेंटी नाइन्थवें हैं, उनतीसवें नंबर के हैं। अब वायुसेना अध्यक्ष कौन है? वी आर चौधरी हैं, ये सत्ताईसवें नंबर के हैं। नौसेना अध्यक्ष दिनेश कुमार त्रिपाठी हैं, ये छब्बीसवें नंबर के हैं। आगे देखते हैं हम कुछ संस्थाएं हैं उनके प्रमुख, जैसे नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो एनसीबी, इसकी स्थापना 1986 में होती है, मुख्यालय नई दिल्ली और इसके प्रमुख हैं सत्यनारायण प्रधान जी हैं। नेक्स्ट है सीवीसी, केंद्रीय सतर्कता आयोग, सेंट्रल, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन, और ये इसकी स्थापना 1964 में होती है। हमने इसको भी देखा था, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त ये मध्य प्रदेश में भी पूछा और कई जगह पूछा हो गया। जो सीवीसी, अ, जो बना था सतर्कता आयोग, किसकी, अ, किसकी अनुशंसा पे बना था, तो ये आपको कमेंट के माध्यम से बनाना है, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। नेक्स्ट, इसकी स्थापना 1964 में होती है, मुख्यालय नई दिल्ली, वर्तमान में प्रवीण कुमार श्रीवास्तव हैं। ईडी प्रवर्तन निदेशालय, इन्फोर्समेंट, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट, इसकी स्थापना 1956 में हुई, मुख्यालय नई दिल्ली, वर्तमान में राहुल नवीन जी हैं। CBI central bureau of investigation, केंद्रीय जांच ब्यूरो, उन्नीस में इसकी स्थापना होती है, मुख्यालय नई दिल्ली और इसके प्रमुख प्रवीण सूद जी हैं। मुख्य सूचना आयुक्त सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमिश्नर कौन है? सीआईसी। इसकी पहली चीज, इसकी जो सूचना आयुक्त है, उन सूचना आयोग है, उसकी स्थापना 2005 में होती है और इसका मुख्यालय नई दिल्ली, इसके प्रमुख हीरालाल सामरिया जी हैं। नेक्स्ट है इंटेलिजेंस ब्यूरो आईबी, इसकी स्थापना अठारह सौ सतासी में होती है, मुख्यालय नई दिल्ली, प्रमुख कौन है? तपन कुमार डेका जी हैं। नेक्स्ट है एनआईए, राष्ट्रीय जांच एजेंसी, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, स्थापना 2008 मुख्यालय नई दिल्ली, वर्तमान में सदानंद बसंत दाते इसके प्रमुख हैं। नेक्स्ट है NDRF, national disaster national disaster relief force, एक कब है राष्ट्रीय आपदा अनुक्रिया बल, स्थापना 2006, मुख्यालय नई दिल्ली और इसके प्रमुख पीयूष आनंद जी हैं। रा रिसर्च एंड एनालिसिस विंग, रा रा की स्थापना उन्नीस सौ अड़सठ में होती है, मुख्यालय नई दिल्ली और प्रमुख रवि सिन्हा जी हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं भारत के प्रमुख सचिव और सलाहकार। तो वर्तमान में कैबिनेट सचिव कौन है? राजीव गाबा जी कैबिनेट सचिव हैं। विदेश सचिव कौन है? विनय मोहन क्वात्रा विदेश सचिव हैं। गृह सचिव कौन है? होम सेक्रेटरी कौन है? अजय कुमार भल्ला जी हैं। रक्षा सचिव कौन है? गिरधर अरमाने हैं। रक्षा वित्त सचिव कौन है? गार्गी कौल हैं। वित्त सचिव कौन है? टीवी सोमनाथन है। कौन है वित्त सचिव? फाइनेंस सेक्रेटरी टीवी सोमनाथन है। राजस्व सचिव कौन है? संजय मल्होत्रा है। वाणिज्य सचिव कौन है? सुनील बर्थवाल है। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, ये इंपॉर्टेंट पोस्ट होती है, कौन है? अजीत डोभाल जी हैं राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार। उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? पंकज कुमार सिंह है। और मुख्य आर्थिक सलाहकार, ये भी इंपॉर्टेंट है, चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर कौन है? अनंत नागेश्वरन है, अनंत नागेश्वरन है। और प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार का सलाहकार कौन है? अजय कुमार सूद है। और महानिदेशक सैन्य अभियान कौन है? मनोज कुमार कटियार है। अब हम पदाधिकारियों को देखते हैं तो नीति आयोग, नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होंगे? आपको पता है कि इसका अध्यक्ष पदेन होता है कौन? जो प्राइम मिनिस्टर होगा वही अध्यक्ष होगा नीति आयोग के। तो वर्तमान में प्राइम मिनिस्टर मोदी जी हैं, तो अध्यक्ष भी क्या होंगे? नीति आयोग के मोदी जी होंगे। अब रही बात उपाध्यक्ष की, तो उपाध्यक्ष कौन है? उपाध्यक्ष वर्तमान में सुमन बेरी जी हैं। सीईओ नीति आयोग का कौन है? आर वी वी सुब्रमण्यम, ये क्या है? नीति आयोग के सीईओ हैं। महासर्वेक्षक कौन है? भारत का महासर्वेक्षक हितेश कुमार यस मकवाना, हितेश कुमार यस मकवाना भारत का महासर्वेक्षक हैं। और सेबी के अध्यक्ष कौन है? सेबी क्या है? Security exchange board of India, भारतीय प्रतिभूति विनिमय बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? माधवी पुरी बुच हैं। और केंद्र अध्यक्ष कौन है? CBDT, central board of direct taxes, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? नितिन गुप्ता जी हैं। और सीबीआईसी के अध्यक्ष कौन है? संजय कुमार अग्रवाल। सीबीआईसी मतलब केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क। चेयरमैन यूआईडीएआई, भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण, जो आधार बनाता, आधार की मेन एजेंसी कौन है? यूआईडीएआई है। और इसके चेयरमैन कौन है? नीलकंठ मिश्रा जी हैं। और सीईओ कौन है? यूआईडीएआई जो आधार है उसके सीईओ कौन है? तो अमित अग्रवाल जी हैं। नेक्स्ट देखते हैं सीईओ केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड के सीईओ कौन है? इसमें रविंद्र भारकर है। अध्यक्ष प्रसार भारती बोर्ड, तो प्रसार भारती बोर्ड के अध्यक्ष नवनीत सहगल है। अध्यक्ष TRAI telecom regulatory telecom regulatory authority of India, भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण के अध्यक्ष अनिल कुमार लोहाटी हैं। रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष जय वर्मा सिन्हा हैं। अध्यक्ष PTI press trust of India K N Shanta Kumar हैं। भारत का महापंजीयक एवं जनगणना आयुक्त मृत्युंजय कुमार नारायण है। अध्यक्ष लोक लेखा समिति के अध्यक्ष अधीर रंजन चौधरी हैं। अध्यक्ष प्राकलन समिति एस्टीमेट कमेटी के अध्यक्ष संजय जायसवाल हैं। यूजीसी के अध्यक्ष यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन विश्वविद्यालय अनु, अनुदान आयोग के अध्यक्ष प्रोफेसर जगदीश कुमार हैं। एनसीईआरटी के निर्देश निदेशक डायरेक्टर राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद एनसीईआरटी के निदेशक कौन है? दिनेश प्रसाद सकलानी है। सीबीएसई के निदेशक और अध्यक्ष, सीबीएसई के अध्यक्ष केंद्रीय सेंट्रल बोर्ड सेकेंडरी एजुकेशन के अध्यक्ष कौन है? राहुल सिंह है। गवर्नर भारतीय रिजर्व बैंक कौन है? शक्तिकांत दास हैं और ये ट्वेंटी फिफ्थ नंबर के हैं, पच्चीसवें नंबर के हैं। और एसबीआई के अध्यक्ष कौन है? दिनेश कुमार खारा हैं। नेक्स्ट देखते हैं नाबार्ड। नाबार्ड के अध्यक्ष कौन है? साजी केवी हैं। याद रखना आपको, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। नाबार्ड के अध्यक्ष कौन है? साजी केवी हैं। आईबीए इंडियन बैंक एसोसिएशन भारतीय बैंक संघ के अध्यक्ष एम बी राव हैं। भारत की ओर से जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 के लिए मुख्य समन्वयक किसे बनाया गया? हर्षवर्धन श्रृंगला को बनाया गया। और भारत की ओर से जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 के लिए शेरपा किसे बनाया गया? अमिताभ कांत को बनाया गया। ये दोनों फैक्ट इंपॉर्टेंट है। जो जी ट्वेंटी का मुख्य समन्वयक है, कन्वीनर है, वो कौन है? हर्षवर्धन श्रृंगला थे। और शेरपा कौन थे जी ट्वेंटी के? अमिताभ कांत थे। अब हम 2023-24 में जो नवनियुक्त राजदूत या उच्चायुक्त उनको देखते हैं। तो भारत में अमेरिका का राजदूत किसे बनाया गया? एरिक गारसेटी को बनाया गया। और भारत में इजराइल के राजदूत कौन है? रुवेन अजार हैं। और कनाडा में भारत के उच्चायुक्त कौन है? संजय कुमार वर्मा है। संयुक्त राष्ट्र में यूएन में भारत के राजदूत कौन है? रुचिरा कंबोज है। और नेपाल में कौन है भारत के राजदूत? नवीन श्रीवास्तव है। भूटान में कौन है? सुधाकर दलेला है। मोरक्को में भारत के राजदूत किन्हें बनाया गया? राजेश वैष्णव को बनाया गया। और चीन में भारत के राजदूत प्रदीप कुमार रावत को बनाया गया है। मैक्सिमो मैक्सिको का किसे बनाया गया है? पंकज शर्मा को बनाया गया है। और बारबाडोस में भारत के नए उच्चायुक्त किसे बनाया गया? एल बालचंद्रन को बनाया गया है। और भारत में कनाडा के लिए हाई कमिश्नर कैमरन मैके को बनाया गया। अब नेक्स्ट हम देखते हैं जो हमारे अनुसंधान संस्थान है उनके अध्यक्ष या निदेशक कौन है। तो वर्तमान में इसरो के अध्यक्ष कौन है? तो इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथ है और ये दसवें नंबर के हैं। एटॉमिक एनर्जी कमीशन परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष कौन है? ए के मोहंती हैं। BARC Bhabha atomic research centre इसके जो अध्यक्ष हैं विवेक भसीन है। DRDO defence research development organisation इसके अध्यक्ष कौन है? समीर वी कामत है। सीएसआईआर वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद इसके अध्यक्ष कौन है? नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी ये कौन है? पहली महिला सीएसआईआर की अध्यक्षा है। नेक्स्ट है विक्रम साराभाई। विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर के निदेशक किसे बनाया गया? उन्नी कृष्णन नायर को बनाया गया है। अब हम इसी तरीके से खेल संगठन देखते हैं और उसके वर्तमान में प्रमुख कौन है उनको देखते हैं। तो इंडियन पहला हो गया अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक समिति आईओसी के अध्यक्ष थॉमस बाक हैं जो कि जर्मनी के हैं। एशियाई ओलंपिक परिषद इसके अध्यक्ष शेख तलाल हैं जो अल सबा, शेख तलाल अल सबा हैं। नेक्स्ट है भारत्तोलन जो है, वेट लिफ्टिंग जो है, उसके अंतरराष्ट्रीय महासंघ के अध्यक्ष कौन है? मोहम्मद जलूद हैं जो कि इराक के हैं।
अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ, मुक्केबाजी आई ए आई बी ए के अध्यक्ष लवलीना बोरगोहेन है। अंतर्राष्ट्रीय एथलेटिक महासंघ के अध्यक्ष सेबेस्टियन कोए हैं। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष कौन है? तैयब इकराम है। और फीफा के अध्यक्ष कौन है? जियानी इन्फेंटिनो है। अध्यक्ष फीफा कौन है? जियानी इन्फेंटिनो है। अध्यक्ष आईसीसी कौन है? ग्रेग बार्कले हैं। सीईओ कौन है आईसीसी का? ज्योफ एल एलार्डिस है। और आईसीसी की पहले, पहली महिला निदेशक स्वतंत्र प्रकार, स्वतंत्र, प्रथम स्वतंत्र महिला निदेशक आईसीसी को कौन बनाया गया? इंदिरा नूई को बनाया गया है। अब भारत के खेल संगठन को देखते हैं और उसके प्रमुख को देखते हैं। ओलंपिक महासंघ जो है, ओलंपिक संघ के अध्यक्ष अभी हाल ही में पीटी, पीटी उषा को बनाया गया है। किसके स्थान पे? इसके पहले बृजभूषण किशोर सिंह थे, जो कि अपने, जो कि विवादों के कारण उनको हटा के किसे बनाया गया? पीटी उषा को बनाया गया है। और भारत की पहली महिला IOC India International Olympic Committee के सदस्य किसे बनाया गया है? नीता अंबानी को बनाया गया है। और ओलंपिक संघ के सीईओ किसे बनाया गया है? रघुराम अय्यर को बनाया गया है। और भारतीय ओलंपिक संघ की एथलीट कमेटी के अध्यक्ष कौन है? मैरी कॉम है। भारतीय पैरा ओलंपिक समिति के अध्यक्ष कौन है? देवेंद्र झाझरिया है। बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष हेमंत विश्व शर्मा है। Table tennis federation of India के चेयरमैन कौन है? मेघना अहलावत है। एशियन क्रिकेट काउंसिल के अध्यक्ष कौन है? जय शाह हैं। अध्यक्ष कौन है बीसीसीआई का वर्तमान में? रोजर बिन्नी है। और सीईओ कौन है बीसीसीआई का? हेमांग अमीन है। इसी तरीके से देखते हैं बीसीसीआई का लोकपाल विनीत सरन को बनाया गया है। एनआईए एनसीए जो है नेशनल क्रिकेट एकेडमी, इसके अध्यक्ष वीवीएस लक्ष्मण है। और भारतीय क्रिकेट टीम के मुख्य कोच कौन है? राहुल द्रविड़ है। और महिला हॉकी टीम के मुख्य कोच कौन है? हरेंद्र सिंह है। और मुख्य कोच भारतीय महिला क्रिकेट टीम के कौन है? अमोल मजूमदार हैं, जो महिला क्रिकेट टीम के मुख्य कोच हैं। बीसीसीआई चयन समिति के अध्यक्ष अजीत आगरकर हैं। भारतीय खेल प्राधिकरण के अध्यक्ष नीलम कपूर हैं। अखिल भारतीय टेनिस संघ के अध्यक्ष अनिल बैजल हैं। अखिल भारतीय फुटबॉल परिसंघ के अध्यक्ष अनिल चौबे हैं। हॉकी इंडिया के अध्यक्ष दिलीप तिर्की हैं। अखिल भारतीय शतरंज संघ के अध्यक्ष संजय कपूर हैं। वॉलीबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष अच्युत सामंत हैं। भारतीय एथलेटिक फेडरेशन के अध्यक्ष आदिल सुमरीवाला हैं। भारतीय मुक्केबाजी महासंघ के अध्यक्ष अजय सिंह हैं। भारतीय तीरंदाजी से तीरंदाजी जो संघ है उसके अध्यक्ष अर्जुन मुंडा है। भारतीय कुश्ती फेडरेशन कौन है? संजय सिंह है। और भारतीय बास्केटबॉल फेडरेशन कौन है? आधव अर्जुन है। अब हम नेक्स्ट देखते हैं जो विश्व की प्रमुख चर्चित कंपनियां हैं, जो इंपॉर्टेंट कंपनीज हैं जो न्यूज में है, उनके प्रमुख या उनके सीईओ कौन है। तो टाटा सन्स के चेयरमैन कौन है? एन चंद्रशेखरन है। टाटा सन्स के चेयरमैन एन चंद्रशेखरन है। जियो कंपनी के चेयरमैन किसे बनाया गया है? तो आकाश अंबानी को बनाया गया है। Indian vaccine manufacturer association, Indian vaccine manufacturer association किसे बनाया गया है? डॉक्टर कृष्णा एम एला को बनाया गया है। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जिसने क्या बनाया था? कोविशील्ड बनाया था, उसके जो सीईओ है कौन है? आदार पूनावाला है। माइक्रोसॉफ्ट के अध्यक्ष कौन है वर्तमान में? सत्या नडेला है। गूगल अल्फाबेट, गूगल जो है उसकी पेरेंट कंपनी कौन सी? अल्फाबेट इंक है। इसके जो सीईओ है कौन है? सुंदर पिचाई है। विप्रो के कंट्री हेड कौन है? इस सत्य ईश्वरन है। परिवहन कंपनी जो है फेडेक्स है, ट्रांसपोर्ट फेडेक्स है, उसके सीईओ कौन है? राज सुब्रमण्यम है।
पेटीएम के एमडी मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ कौन है? विजय शेखर शर्मा है। टाटा कंसल्टेंसी के सीईओ कौन है? के कृतिवासन है। इन्फोसिस के एमडी और सीईओ कौन है? सलील एस पारेख है। नोकिया के सीईओ कौन है? पेक्का लुंडमार्क है। एप्पल के सीईओ कौन है? टिम कुक है। अमेजन के सीईओ एंडी जैसी है। फ्लिपकार्ट के सीईओ कौन है? कल्याण कृष्णमूर्ति है। फेसबुक के सीईओ मार्क जुकरबर्ग हैं। व्हाट्सएप के सीईओ विल कैथकार्ट है। ट्विटर के सीईओ कौन है? लिंडा याकिरिनो है। यूट्यूब के सीईओ कौन है? नील मोहन है। अब हम समितियों को देखते हैं। वन नेशन इंपॉर्टेंट होगा, जो समिति है ये क्या होगा? इंपॉर्टेंट होगा, मोस्ट होगा। One nation one election committee के अध्यक्ष कौन है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। One election, one nation one election, इसके अध्यक्ष कौन होंगे? पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी हैं। उत्तराखंड में यूसीसी को ला दिया गया है। यूसीसी मतलब यूनिफॉर्म सिविल कोड। इस कमेटी के अध्यक्ष रंजन देसाई जी थे। एमएसपी न्यूनतम समर्थन मूल्य, इसके इस समिति के अध्यक्ष कौन है? संजय अग्रवाल हैं। म्यूचुअल फंड पर सेबी के सलाहकार समिति के सदस्य आरती कृष्णन है। जेएनके जम्मू एंड कश्मीर में अवैध विदेशियों को जांच के लिए आर के गोयल की समिति बनाई गई है। चीता परियोजना के देखरेख हेतु राजेश गोपाल जी की अध्यक्षता में समिति बनाई गई है। पराली जलाने पर रोक संबंधी समिति मदन बी लोकुर की अध्यक्षता में बनी है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 है उसके अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर के कस्तूरी रंगन जी हैं। और बैंकों की उपभोक्ता सेवाओं में सुधार के लिए बीपी कानूनगो की अध्यक्षता में समिति बनाई गई है। दोस्तों इस तरीके से हमने जो करंट अफेयर्स का वार्षिकांक है उसका हमने चैप्टर वन देखा। चैप्टर वन में क्या देखा? प्रमुख पदाधिकारी, नियुक्ति और समितियां। दोस्तों आप इस सीरीज को फॉलो करते रहिए और ये सभी एग्जाम के लिए उपयोगी है जिसमें इंटरनेशनल और नेशनल के समस्त घटनाओं को कवर किया गया है और ये लेटेस्ट एडिशन है। Thank you so much for being with me.